नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपके सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज करते हुए आप सभी के सामने व्यक्त किया जाएगा और जितने भी प्रश्न हैं उन सभी का आंसर भी इस ओवरऑल पाम रीडिंग के दौरान कवर किया जाएगा। तो देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन में न ज़्यादा लॉन्ग है ना ज़्यादा शॉर्ट है। इस कंडीशन में ये mix type of nature create करता है। मिक्स टाइप ऑफ नेचर का तात्पर्य वो होता है जिसमें व्यक्ति किसी के अंडर में भी कंफर्टेबल वर्क कर पाते हैं तो अपने अंडर में भी दूसरों को रख अच्छे से काम निकलवा पाते हैं। अंडरस्टैंडिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है, बहुत जल्दी किसी भी परिस्थिति को या व्यक्ति को भांप पाने में, समझ पाने में सक्षम होते हैं। समय परिस्थिति के अनुसार अपने लिए गए निर्णयों में या बनाए गए योजना में सरलता से परिवर्तन कर पाते हैं अगर लॉजिकली सेटिस्फाइड हो गए तो। और इस कंडीशन में बहुत जल्दी मूव ऑन कर पाने में, लेट गो कर पाने में, पुरानी बातों को भूल आगे बढ़ पाने में, दूसरों को माफ़ कर पाने में सक्षम दिखाई पड़ते हैं। तो ये mix type of nature create कर रहा है, जिसके कारण बहुत ज़्यादा ना ईगो होता है, ना बहुत ज़्यादा यहाँ पर सेल्फ रिस्पेक्ट होता है, ना बहुत ज़्यादा इमोशंस होते हैं, ना प्रैक्टिकलिटी होती है। यानी बहुत ही adjusting, flexible nature, attitude and personality को ये क्रिएट करता है। यहाँ देखेंगे तो लिटिल फिंगर की जो लेंथ है तकरीबन थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर से थोड़ी सी शॉर्ट है, तो हल्का सा कम्युनिकेशन एरर होता है, जैसे स्ट्रेंजर या अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय हिचकिचाहट, घबराहट महसूस होना या फिर मन के अंदर बात को दबाना, बचपन में स्टेज फियर होना और इस कंडीशन में मल्टीटास्किंग नेचर प्रॉपरली मैनेज ना होना, इसलिए एक समय पर एक से ज़्यादा काम करने से हमेशा नुकसान होने के आसार देखने को मिलते हैं। मनी मैनेजमेंट वीक होने के कारण पैसों की प्रॉपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या पैसा अच्छे से रुक नहीं पाता है। तो यहाँ पर ध्यान रखें कि हमेशा पैसे के प्रॉपर यूटिलाइजेशन के अंतर्गत इन्वेस्टमेंट करते रहना आपको ज़रूरी है। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ में देखेंगे तो थर्ड फिंगर की लेंथ थोड़ी ज़्यादा इंप्रूव है, तो ये रिस्क टेकर बनाता है, तो कोई नया काम शुरू करने से, इनिशिएटिव लेने से पीछे नहीं हटते हैं। हार्ड वर्किंग नेचर पर्सनैलिटी होने के कारण सिर्फ और सिर्फ खुद के दम और पराक्रम, मेहनत के बलबूते पर जीवन में ज़्यादा तरक्की करते हैं। जब तक स्ट्रगल रहता है कोई सपोर्ट नहीं होता, कोई बैकबोन नहीं होता। सफल हो जाएंगे, दस लोग आकर के ऑटोमेटिकली जुड़ेंगे या फिर आगे से रह करके पूछेंगे कि किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं। तो ये कॉम्बिनेशन हमेशा देखने को मिलता है जब थर्ड फिंगर की लेंथ लॉन्ग होती है। और थोड़ा सा आपका जो नेचर है क्रिएटिव में जो है देखने को मिलेगा और आर्टिस्टिक क्वालिटी भी रहेगी। और ये इस नेचर होने के कारण हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन, माइनर चेंजेस करते रहना पसंद रहेगा। स्थिर अपने जो है काम में आप ज़्यादा नहीं रह पाएंगे, लगातार परिवर्तन या फिर और नई किन्हीं किन्हीं चीज़ों को पाने की चाहत रहेगा। शनि के ऊपर अगर ये तिल है तो ये तिल ठीक नहीं होता है, क्योंकि इस कंडीशन में बना बनाया काम बिगड़ना या काम के द्वारा जो है उन्नति या संतुष्टि ना मिलना और रुक रुक करके या तकलीफ़ों के साथ काम बनना या फिर एकदम एन वक्त पर आकर के काम में, किसी भी काम में तकलीफ परेशानी आना, ये सब कॉम्बिनेशन होते हैं। और इस कंडीशन में धार्मिक रहना, हमेशा दान धर्म करते रहना, सात्विक रहना, सात्विक अर्थात खान पान में भी सात्विक रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तब जाकर के शनि का जो दुष्प्रभाव है ये ख़त्म होता है।
और यहाँ पर फर्स्ट फिंगर का झुकाव सैटर्न की तरफ है, तो आप धार्मिक तो भरपूर दिख रहे हैं। और फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला भी है जो मित्रतापूर्वक स्वभाव को दर्शाती है, जिसके कारण हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढालना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना, ये भी बेसिक नेचर में रहता है। फिंगर के जो यहाँ पर आपके नोट्स हैं डेवलप क्लियर कट नहीं है, जो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी भी होता है। तो डिसीजन लेने में हमेशा डिफिकल्टीज आती है, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। फेलेंजेस यहाँ डेवलप ठीक है आपका, इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी या रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा। और थंब आपका कुल मिलाकर के नॉर्मल है, ना ज़्यादा लॉन्ग है ना ज़्यादा शॉर्ट है। तो ये कुल मिलाकर के फ्लेक्सिबल नेचर, पर्सनैलिटी और बार बार अपने लिए गए निर्णयों में होने वाले परिवर्तन और लड़ाई झगड़ा बहसबाजी जैसी चीज़ों से हमेशा दूर रहने जैसे योग भी निर्मित करता दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो आपका जो पाम का स्ट्रक्चर है वो आपकी लंबाई में थोड़ा ज़्यादा स्ट्रांगली बिहेव कर रहा है। तो इस कंडीशन में लॉट्स ऑफ ड्रीम डिज़ायर या एम्बिशंस होता है जीवन के प्रति, और कभी भी अपने थिंकिंग डिज़ायर के रिगार्डिंग ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। इस कंडीशन में शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत ज़्यादा अच्छे से कर पाते हैं। अब आते हैं आपके पाम के क्लोजअप पे और फिर उसके बाद आपके सारे क्वेश्चन का भी आंसर दिया जाएगा। यहाँ पर आते हैं सबसे पहले आप जुपिटर माउंट के रिगार्डिंग। तो आपके जुपिटर माउंट पे आप सबसे पहले यहाँ देख पाएंगे कि आपका एक क्रॉस का साइन यहाँ पर अवेलेबल है। क्रॉस का साइन जुपिटर पे होना मोस्ट प्रोबेबली लव मैरिज की तरफ ही लेकर के जाता है, लेकिन ये बहुत प्रोमिनेंट क्रॉस का साइन नहीं होते हुए डिपेंडेंट क्रॉस का साइन है, इसलिए लव कम अरेंज के चांसेस ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं। यानी आपका जो मैरिड लाइफ है वो बहुत ज़्यादा बेस्ट रहेगा और माता पिता के चॉइस से ही कहीं ना कहीं मैरिज होने के चांसेस आपके हथेली में थोड़ा ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहा है। दूसरी बात कि आफ्टर मैरिज लाइफ में प्रोग्रेस बहुत होगा, प्रगति हर क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा, आपके काम में, आपके धन में, आपके सुख सुविधा में या फिर आपके जीवन शैली में संपूर्ण जो है यहाँ प्रगति आपको मिलेगा। जितनी भी आड़ी रेखाएं हैं ये सब दयालु किस्म की प्रवृत्ति देता है, तो आगे से रह करके दूसरों की मदद करना या करुणा दया अपने अंदर रखना, मातृभक्त होना, एनिमल लवर और सोशल वर्कर होते हुए दिखाई पड़ते हैं। तो इस प्रकार का जुपिटर वेल्दी बना रहा है प्लस पावर पोजीशन अथॉरिटी भी दे रहा है। अब सैटर्न की तरफ से थोड़ा एफ्लेक्शन आ रहा है, एफ्लेक्शन यानी शनि शुरुआत में थोड़ा दबा हुआ है। दिक्कत क्या हो जाती है कि इस कंडीशन में कोई भी काम की शुरुआत में और अंत में बहुत ज़्यादा तकलीफ आती है, काम इजीली शुरू नहीं होता और एंडिंग भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों से होता है, यानी रुक रुक करके जैसे काम बनना, काम में देरी होना वैसे। इसीलिए आपका शनि भी थोड़ा दबा हुआ है, जिसके कारण आप इनिशिएटिव लेने में थोड़ा कहीं ना कहीं घबराते हैं। अब जैसे थर्ड फिंगर की लेंथ ज़्यादा थी तो वो रिस्क टेकर बना रहा है, तो हार्ड वर्किंग नेचर है, लेकिन अपने लाइफ में एक बार जो डिज़ायर कंप्लीट हो उसके बाद में किसी डिज़ायर को फुलफिल करने में कहीं ना कहीं हिचकिचाते हैं या फिर उतनी एफर्ट्स नहीं डाल पाते हैं। तो इस कंडीशन में थोड़ा कॉन्फिडेंस लेवल वीक होता है। तो इसीलिए यहाँ पर जो है सूर्य की आराधना करना या शनि का उपाय करना ज़रूरी है। इनमें से किन्हीं की भी आप आराधना करिए, उपाय करिए, आपका लाभ जो है आपके इनिशिएटिव लेने में भी होगा, यानी काम सरलता से शुरू हो जाएगा और बनेगा भी, और अंततः नाम इज्जत आपको आपके काम से मिलेगा, क्योंकि सूर्य दबता है तो क्रेडिट देने वाले लोग बहुत कम होते हैं। कितना ही मेहनत एफर्ट्स किया जाए वैल्यू नहीं मिल पाता एक्सपेक्टेड, या क्रेडिटेबिलिटी नहीं मिल पाती। तो ये थोड़ा इशू यहाँ पर दिख रहा है। दूसरी बात अगर लक लाइन के विषय में करें तो आपकी लक लाइन कुल मिलाकर के चल ठीक रही है और यहाँ पर एक माइनर चेंजेस हो रहा है। तो ये पीरियड आपके जीवन में रहेगा फोर्टी के बाद का, फोर्टी टू से फोर्टी सिक्स के मिड में, जिसमें आपके करियर में चेंजेस होने के चांसेस पूरे के पूरे हैं। और आपके जो लक लाइन है इसमें जो मरकरी लाइन क्रॉस करके गई है, मरकरी लाइन बेसिकली बिजनेस में ले जाती है, अर्निंग कैपेबिलिटी इंक्रीज करती है, क्योंकि लर्निंग बहुत अच्छी होती है या काम के प्रति स्पेशलिस्ट किसी भी काम में होने लगते हैं और स्वास्थ्य भी इवन अच्छा होने लगता है। तो यहाँ पर अगर इस मरकरी लाइन का जजमेंट लें तो ये मरकरी लाइन आपके शुरू हो गई थी तकरीबन अट्ठाईस की उम्र के आसपास से और ये बहुत स्ट्रांगली रन कर रही है और यहाँ से ही सूर्य रेखा भी निकल के गई हुई और सूर्य रेखा निकली है अराउंड थर्टी थ्री के एज के आसपास में। तो थर्टी थ्री के एज में आपको पावर पोजीशन अथॉरिटी या टॉप पोजीशन या आपके जो पद है, प्रतिष्ठा है, उसमें निश्चित रूप से बढ़ोतरी होगा। इसीलिए आपका प्रश्न था कि यहाँ पर प्रयत्न करना चाहिए कि नहीं और किसी दूसरे अपॉर्चुनिटीज़ के रिगार्डिंग, तो आपको हंड्रेड परसेंट करना चाहिए। अभी तो आपको खाली बैठना ही नहीं चाहिए, अपने आप को पूरा झोंक दीजिए, खूब खतरनाक तरीके से मेहनत करिए। आपके जीवन में कितना ही समय की कमी क्यों ना हो या कितना ही थकान क्यों ना हो, लेकिन अगर आपने अभी अपने और ज़्यादा करियर को सुधारने के लिए प्रयास किया, प्रयत्न किया, तो आपकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा आपको सफलता मिल जाएगी, क्योंकि मरकरी लाइन है ही जो लर्निंग कैपेबिलिटी अच्छी दे रही है, लक है ही जो भाग्य यानी अपॉर्चुनिटीज़ अच्छा दे रहा है, सूर्य आपका हार्ड वर्क के द्वारा मिलने वाला नेम रिस्पेक्ट है तो वो भी अच्छा क्रिएट होता दिख रहा है। इतनी लंबी जब सूर्य रेखा हो जाती है तो इतने बड़े लेवल का काम हो जाता है या इतने बड़े लेवल की पोजीशन मिलती है लाइफ में कि जो व्यक्ति सलाम ठोक रहा है या जो व्यक्ति गेट खोल रहा है वो उसको भी जो है एज अ एम्प्लॉय रखा जाता है या उसको भी इस काम के लिए सैलरी मिल रही है। और इस कंडीशन में जहाँ भी जाएंगे दस लोग आगे पीछे घूमते रहेंगे, एक एक साइन की कीमत ज़्यादा देखने को मिलेगी, क्योंकि सूर्य जो है वो शासन है और जो व्यक्ति बहुत अच्छे शासक बन पाते हैं या शासन में जिनका बहुत ज़्यादा सम्मान हो पाता है यानी गवर्नमेंट रिवॉर्ड अवार्ड मिलता है, उनके हाथ में ऐसी ही सूर्य रेखा होती है। जिनको गवर्नमेंट से तबीयत का बेनिफिट मिलता है यानी बहुत अच्छे लेवल का, यानी घर अच्छा मिल पाना या फिर वेल्थ अच्छा क्रिएट हो पाना, double source of earning create हो पाना, सिक्योरिटी और अन्य नोन जो है यहाँ पर एक प्रकार से अपॉर्चुनिटी मिलना, सेटिस्फेक्शन मिलना या फिर लक क्रिएट होना, ये सब कॉम्बिनेशन होता है। इतनी लंबी सूर्य रेखा सिर्फ गवर्नमेंट से ही लाभ नहीं देती। आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं इसलिए गवर्नमेंट का बार बार जिक्र किया जा रहा है। यहाँ पर ये जो लाभ दे रहा है ये नेम फेम के रिगार्डिंग दे रहा है, यानी लोगों के काम आपके सिर्फ कॉन्टेक्ट के या आपके नाम के बलबूते पर हो जाएगा। आपके घर परिवार का जो एक प्रकार से रिस्पेक्ट, रेपुटेशन या जो एक जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो बहुत बड़े लेवल की हाई हो सकती है। ये सब आपके द्वारा होगा, लेकिन कष्ट कहाँ आ रहा है? यहाँ पर सूर्य पर जो सूर्य दबा हुआ है और शनि जो दबा हुआ है, ये दोनों आपकी जो काबिलियत है उसको दबा के रख रहे हैं, काबिलियत को बाहर नहीं आने दे रहे या फिर आपको उतनी मेहनत नहीं करने दे रहे हैं कि आप अपनी काबिलियत को और ज़्यादा निखार सकें। तो इसका रेमेडी करना और बहुत ज़्यादा ही हार्ड वर्क के साथ डेडिकेशन रखना ज़रूरी है। बहुत बड़े लेवल का आपको अथॉरिटी मिल जाएगा हंड्रेड परसेंट थर्टी थ्री के तक आते आते हार्डली। और इस प्रकार का जो मरकरी लाइन है ये प्योर मनी ट्रायंगल बना दिया, बहुत एक्सट्रीम लेवल का पैसा ये देता है। इस कंडीशन में इतना धन होता है कि कभी किसी की प्राइस पूछनी ही नहीं पड़ती जीवन में कोई भी चीज़ लेने के पहले, और जि-, जितना ही खर्च क्यों ना कर ले, एक से जो है सेफ अमाउंट ओवरऑल लाइफ में अवेलेबल होता है। ये जो ट्रायंगल है ये वेल्दी बनाता है। वेल्दी यानी रेगुलर बेस्ड अर्निंग यहाँ देखने को मिलती है। कितना ही खर्चा कर लें कोई ज़्यादा अफेक्ट फिर नहीं पड़ता है। तो पैसे का सही यूटिलाइजेशन भी हो रहा है और अच्छे खासे इन्वेस्टमेंट व ग्रोथ भी यहाँ पर देखने को मिलता है। यहाँ पर देखेंगे तो लक लाइन अभी भी देख सकते हैं कि डायरेक्टली आपके सैटर्न तक नहीं पहुंचा, इसीलिए कोई भी काम एक मेहनत में आपका नहीं होता है, रुक रुक करके देरी से या अनेकों प्रयास के बाद काम होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो सूर्य के ऊपर भी एक से अत्यधिक रेखा होना थोड़ा ठीक नहीं होता है, क्योंकि फोकस में कमी देने लगता है। हमेशा बार बार ध्यान भटकना या अनेकों क्षेत्रों के प्रति काम करने का मन होना या अनेकों क्षेत्रों में हाथ आजमाने जैसे योग यह निर्मित करता है। बहुत जल्दी किसी भी काम के रिगार्डिंग, किसी बात के रिगार्डिंग इन्फ्लुएंस होने लग जाता है, इसीलिए फोकस में कमी देता है और अननेसेसरीली भागदौड़ी जीवन में बढ़ती है या फिर बेफिजूल की जो मेहनत हुई वो दूसरे कामों में लग जाता है। इसलिए आप लॉन्ग टर्म बेस्ड प्लानिंग किया करें, एक ही गोल पर अड़िग रहें, तब जाकर के ये सूर्य आपको एक्सट्रीम लेवल का बेनिफिट रिजल्ट दे पाएंगे। आपका सूर्य की स्थिति अभी भी बहुत सही है, क्योंकि क्रॉसेस के साइंस नहीं है, तो कोई भी डिफेम होना या अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी, इनसिक्योरिटी काम के रिगार्डिंग होना, ये सब कुछ भी नहीं है। इसीलिए आप तरक्की बहुत अच्छे लेवल का कर सकते हैं, बहुत ऊपर पोजीशन तक आप जा सकते हैं हंड्रेड परसेंट। और जो बीच में जो ये रेखा देख रहे हैं ये सबको विद्या रेखा कहते हैं, दूसरों को सजेशन या एडवाइस अच्छे से दे पाते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके जो मरकरी और सन के मिड का एरिया वो डेवलप ज़्यादा है, तो इस कंडीशन में हर काम से नाम कमाने की चेष्टा ज़्यादा होती है। और जब शनि और सूर्य के बीच का एरिया डेवलप ज़्यादा होता है तो थोड़ा मूड स्विंग का प्रॉब्लम देता है।
तो इमोशंस फीलिंग्स में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस यहाँ देखने को मिलते हैं। मरकरी माउंट भी दब रहा है तो बहुत सारी बातें मन के अंदर ही दबी रह जाती हैं। इस कारण भी कि सामने वाले को बुरा ना लगे तो आप उस कारण भी बहुत सारी बातें नहीं बता पाते हैं। लेकिन एक से अत्यधिक रेखा है जो मीठी बोली आकर्षित व्यक्तित्व या मल्टीपल लैंग्वेजेस नॉलेज को या ओवरऑल देखा जाए तो गुड सेंस ऑफ ह्यूमर को यहाँ पर क्रिएट करता है। ये ये भी वेल्दी पर्सनैलिटी का साइन होता है और इस कंडीशन में भी जीवन में कभी भी धन, काम या लोगों की कमी नहीं होती। काम यानी वर्क हमेशा ओवरऑल आपके पास अच्छा खासा देखने को मिलेगा। वेल्दी यानी ओल्ड एज में भी वेल्थ अच्छा क्रिएट आप करते रहेंगे और लोग आपसे कनेक्ट इसलिए होंगे क्योंकि आप लोगों को सपोर्ट कर पाते हैं, बहुत अच्छा हील कर पाते हैं, उनके दुख दर्द को कम कर पाते हैं। इसीलिए भी आपके हथेली में मरकरी लाइन है जो बिजनेस सेंस या लक अच्छा क्रिएट कर रहा है। अभी आपको बिजनेस का सजेशन नहीं दिया जाएगा क्योंकि अभी आपके माइंड लाइन में छोटे-छोटे आइलैंड के फॉर्मेशन अवेलेबल हैं और ये पीरियड आपके जीवन में आएगा तकरीबन थर्टी टू थ्री के ही एज के आसपास में। तो इस पीरियड में थोड़ा मेंटल स्ट्रेस प्रेशर ज़्यादा रहेगा। लेकिन हाँ, जब ये सूर्य रेखा जनरेट हो रही है यानी थर्टी थ्री, उसके बाद आप किसी भी प्रकार के बिजनेस में जाइए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। ध्यान रहे किसी भी प्रकार के कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है किसी भी सेक्टर में, बस ये चीज़ ध्यान रखेगा कि उस बिजनेस में आप कंसिस्टेंट रहें, आपका मन अच्छा लगा रहे, दैट्स इट. ये दो चीज़ का ध्यान रखें और उन दोनों चीज़ों में फर्स्ट पॉइंट का ज़्यादा ध्यान रखें, कंसिस्टेंसी। आपको मरकरी भी बहुत बेहतरीन लेवल का पैसा देगी, मल्टी मिलियनेयर बनाने के लिए वो तो बैठी ही है। हृदय रेखा में देखेंगे अथवा हृदय रेखा के ऊपर भी देखेंगे तो आपके यहाँ पर देखने को मिलेगा कि एक से अधिक यहाँ पर यूनियन लाइन है, तो एक से ज़्यादा बार गहरा अटैचमेंट होते हुए दिखाई पड़ रहा है। और हृदय रेखा की स्थिति में देखा जाए तो ये सीधे के सीधे यहाँ से निकल के जा रहा है। यहाँ देखें एक आइलैंड का फॉर्मेशन है और ये पीरियड आपके जीवन में फोर्टी एट के आसपास में रहेगा। तो हेल्थ के रिगार्डिंग दिक्कत इस पीरियड में रहेगी। फिर देख सकते हैं कि छोटी-छोटी शाखा नीचे की तरफ जा रही है, इसे इमोशनल सेटबैक कहते हैं। जब आप जैसे ज़्यादा इमोशनल हर्ट होते हैं या एक्सपेक्टेशन जब टूटता है या लूज़ होता है या कोई व्यक्ति आपके जीवन में आपको धोखा दे करके जाता है या किसी से बहुत ज़्यादा जब अफेक्ट होते हैं, तब ऐसी रेखाएं आती हैं जो रिलेशनशिप में और लव अफेयर्स में होने वाले अनसक्सेसफुल योगों को निर्मित कर देता है, यानी अनसक्सेसफुल इस कंडीशन में ज़्यादा देखने को मिलती है। इसलिए इस कंडीशन में हमेशा ये एडवाइस दिया जाता है कि मैरिज अपने माता-पिता के एडवाइस से और किसी भी प्रकार के रिलेशन में बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना रखना आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। और आपका जो हार्ट लाइन है उसमें दिक्कत क्या हो गई कि ये रुका सैटर्न के ऊपर है, तो शनि पर जब हृदय रेखा रुकती है तो ये हिडन टाइप का नेचर देता है, तो अपने मन की पूरी बात किसी को नहीं कह पाते हैं या थोड़ा अपने दुख दर्द गमों को छुपा लेने वाले होते हैं, तो बहुत कम ही लोग आपको यहाँ अंडरस्टैंड कर पाएंगे। बाहर से आप हंसमुख, खुश मिजाज या नॉर्मल देखने को मिलेंगे, इंटरनल कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों से अफेक्ट रहेंगे। बहुत केयरिंग टाइप का नेचर ये देता है जब इतनी रेखाएं नीचे आती है तो।
माइंड लाइन के ऊपर में देखेंगे तो माइंड लाइन का फॉर्मेशन तकरीबन ठीक चल रहा है और यहाँ पर एकाएक जो दो आइलैंड के फॉर्मेशन आए हुए हैं ये आपके जीवन में स्ट्रगल आपको दे सकते हैं। तो एक तो देता दिखाई पड़ रहा है, तो ये एक तो 24 और 6 के मिड में स्ट्रगल दिखाई पड़ रहा है यहाँ पर, और एक और तकरीबन आपको 32 के एज में माइनर सा आ सकता है। फिर उसके बाद यहाँ पर बहुत सारी रेखाएं आपके ऊपर की तरफ जा रही है जो 33 के बाद में होने वाले इनिशिएटिव लेने जैसे युगों को या फिर बिजनेस में होने वाले लाभ को दर्शा रहा है। और जैसे ही 35 आप क्रॉस कर रहे हैं वैसे माइंड लाइन पूरी की पूरी स्टेबल होकर के चल रही है। तो जो भी स्ट्रगल या स्ट्रेस मेंटल लेवल का वो हार्डली 35 तक है, उसके बाद में नहीं है। ये जो तिल है ये इसका कोई भी नेगेटिव इंडिकेशन नहीं होता है। ये मंगल के क्षेत्र पर है तो मंगल कारक होता है भूमि का। तो बस ये रहेगा कि प्रॉपर्टी लेने में आपको डिफ़िकल्टीज या डॉक्यूमेंटेशन में ट्रबल आ सकता है क्योंकि मरकरी का फिंगर थोड़ा वीक है, दैट्स इट. बाकी इसके अलावा कोई अन्य मतलब ट्रबलिंग सिचुएशन या प्रॉब्लम ये नहीं देता है। ओवरऑल माइंड लाइन का अगर स्ट्रक्चर आप देखेंगे तो एक तो लहरदार मिलेगी। लहरदार मस्तिष्क रेखा हमेशा बार बार प्लानिंग आप जैसे जातक करते हैं उन प्लानिंग में बार बार चेंजेस करते रहते हैं और उस प्लानिंग को एग्जीक्यूट करने में भी डिफ़िकल्टीज आती है। तो इस कंडीशन में कांस्टेंट मेंटल लेवल पे नहीं हो पाते और बार बार फ्लक्चुएशन या चेंजेस करने की आदत इस कंडीशन में पाई जाती है। फोकस देखा जाए तो ठीक होता है, लेकिन काम करने के तरीकों में बार बार परिवर्तन करते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो माइंड लाइन के रिगार्डिंग ज़्यादा स्ट्रेस नहीं है, बस ये ज़रूर है कि इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप थोड़ा प्रेशर अपने ऊपर ज़्यादा ले ले रहे हैं। उसके पीछे रीज़न ये दिख रहा है कि टॉक्सिन्स आपके अंदर निकल नहीं पा रहा है या फिर आपका मन जो है कहीं ना कहीं बहुत सारी बातों से लबरेज है, भरा हुआ है। तो इन सब चीज़ों को ना ध्यान देते हुए फ्यूचर के बारे में ज़्यादा या पास्ट के विषय में या फिर किसी प्रकार के रिलेशन के विषय में ना ज़्यादा ध्यान देते हुए आप सिर्फ अपने काम के प्रति डिवोटेड रहिए। आपके पास में बहुत पॉजिटिव इंडिकेशन से बहुत ग्रेट लेवल के सक्सेस के लिए, क्योंकि जब ऐसे भी बाई फोर के साइन होते हैं तो एकाएक जीवन में इतने बड़े लेवल का इनिशिएटिव मिल जाता है या पैसा आने लगता है कि हर एक व्यक्ति दंग जीवन में आपसे रहने लग जाएगा कि इतना कैसे क्या ग्रोथ हो पा रहा है। तो ये सब फॉर्मेशन सब है। यहाँ पर भी ट्रायंगल का साइन है, ये भी बहुत अच्छे इनोवेटिव आइडियाज़ देता है। इतनी सारी मरकरी लाइन है। तो बस अपने काम के प्रति फोकस ज़्यादा रखिए, स्किल्स के ऊपर ज़्यादा ध्यान दीजिए। मरकरी प्योर स्किल्स है, आपको कभी पीछे मुड़ के देखना ही नहीं पड़ेगा, आपके पास इतना फुर्सत ही नहीं रहेगा इन सब चीज़ों पर, दूसरी चीज़ों पर ध्यान देने के लिए। लगातार जब प्रोग्रेस लाइन ऐसी निकलती है तो इसे सेल्फ मेड लक लाइन कहते हैं। ये एक ऐसी भाग्य रेखा होती है जो खुद के द्वारा निर्मित होती है या खुद के पराक्रम या खुद के जो जिद है उसके कारण ये रेखा जनरेट हो पाती है। तो यहाँ पर ये रेखा गवर्न हुई है 26 से लेकर के लगातार ये होती चली जा रही है 35 और उसके बावजूद भी 45 के एजेस में जा रहा है, 55 तक भी टच कर रहा है ये।
यानी लगातार आप इतना ज़्यादा इनिशिएट अपने लाइफ में लेते रहेंगे। और जितने भी ये सब रेखा देख रहे हैं, ये सब के सब राहु की रेखा और इनका काम है लाइफ में ऑब्स्टिकल देना, ट्रबल देना, काम में किसी भी कारणवश रुकावट आना, चाहे फैमिली लाइफ के कारण, खुद के इंटरेस्ट के कारण, हेल्थ के कारण। इसलिए हमेशा शिवलिंग पर जल अर्पित करते रहना, दूध से अभिषेक करना अथवा ओम नमः शिवाय का जाप करना, ये सारे काम आप कर सकते हैं। नहीं तो शनि का आप, आपको उपाय वैसे भी दे दिया जाएगा क्योंकि तिल है आपके फिंगर पे, तो उससे भी ये राहु के जो ऑब्लिगेशन से ये सब आना आपके जीवन में कहीं ना कहीं ख़त्म होते दिखाई पड़ेंगे। अभी तक भी सपोर्ट नहीं आया, लेकिन यस थर्टी फाइव, थर्टी वन के एज के बाद से और थर्टी फाइव के एज से आपको बहुत बड़े लेवल का सपोर्ट मिलना शुरू हो जाएगा। ये आपके स्पाउस का सपोर्ट है, बाहरी दुनिया लोगों का और डिवाइन हेल्प का भी सपोर्ट है, जिससे तमाम तरह के स्ट्रगल स्ट्रेसेस कम होंगे और ड्रीम डिज़ायर एम्बिशंस कंप्लीट होने में ज़्यादा फिर डिफ़िकल्टीज नहीं आएगा। यहाँ पर आपको एक्सट्रीम लेवल का जो एग्रेशन या फ्रस्ट्रेशन रहता था ये ट्वेंटी के एज के पहले तक में रहता था, और इंटरनल मार्स और आउटर मार्स जब दोनों डेवलप ठीक होते तो मंगल अच्छा माना जाता है। तो मंगल जब अच्छा होता है तो किसी भी, भी टारगेट के प्रति फोकस अच्छा किया जाए उसको अचीव कर पाते हैं। जब भी किसी से मिलेंगे बहुत जुनून और हौसले के साथ मिलेंगे, हिम्मती स्वभाव यहाँ पर आपका अच्छा दिखाई पड़ रहा है। शुक्र का क्षेत्र भी यहाँ पर आपका तकरीबन विकसित ठीक है, जो लग्जरीज, कंफर्ट, रॉयल्टी और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत अच्छी देता है। एक से ज़्यादा गाड़ी, घर बार का सुख, अच्छा रहन सहन, खान पान ये देने योग्य माना जाता है। इतनी आड़ी रेखा होना अननेसेसरी ट्रबल और अनवांटेड टेंशन, प्रेशर और एक प्रकार से बिना किसी बात के बात का बतंगड़, राय का पहाड़ या अनावश्यक चिंता करना, ये सब कॉम्बिनेशन इस कंडीशन में आ जाता है। इसलिए जो व्यक्ति जैसा उसको वैसे एक्सेप्ट करें, ग्रेटिट्यूड अपने लाइफ में रखें और बहुत जल्दी जैसे आप मूव ऑन कर पाते हैं, आपके थंब से दिख रहा है वैसे ही पुरानी बातों यादों में ना रहें, घरेलू तकलीफ परेशानी को भी हल्के में लेकर के चलें। शुक्र आपका बहुत अच्छा एरिया ले रहा है, ये अननेसेसरी ट्रबल इतना अपने ऊपर हावी ना होने दें, क्योंकि ये रेखाएं इंटरनल पीस हैप्पीनेस को हार्म करती हैं और खर्चे भी बेफिजूल के फिर ज़्यादा होने लग जाते हैं। तो शुक्र आपका वैसे एरिया अच्छा ले रहा है तो लग्जरीज कंफर्ट भी रहेगा, चेहरे की चमक भी अच्छी रहेगी, अट्रैक्टिव नेचर पर्सनैलिटी भी रहेगा। किसी प्रकार के शौक अरमान या प्लेजर की कोई कमी आपके ओवरऑल लाइफ नहीं ऐसा शुक्र देंगे। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो अगर यहाँ पर भी आपका शुक्र पर तिल है तो ये भी ठीक नहीं होता, क्योंकि एक जीवन में ऐसे व्यक्ति आते हैं जो अपना अपना कर्ज को क्लियर करने के लिए आते हैं, तो कहीं ना कहीं पार्टनर से धोखा मिलना या मिसयूज़ होने जैसे चांसेस भी ये क्रिएट करता है अगर ये तिल है तो। तो एक ना एक बड़े लेवल का धोखा अपने ही किसी सगे संबंधी या फीमेल से देखने को मिलेगा। यहाँ से रेखा निकल के आपके अपर पोजीशन में जा रही है तो एंसेस्टर ब्लेसिंग्स रहेगी, आप अपने पितरों के लिए अर्पण किया करें, दान धर्म किया करें, उससे आपका भाग्य भी जनरेट होगा और तमाम तरह के जो भी छोटे मोटे तकलीफ या कष्ट बाधा है उन सबसे आप निकल पाएंगे। चंद्र की स्थिति ठीक है तो सोचने समझने की सक्षमता ठीक रहती है, काल्पनिकता ठीक मानी जाती है। और चंद्र और शुक्र की स्थिति जब ठीक होती है तो आरामदायक जीवन या आसान जीवन शैली को ये व्यतीत करने लगता है। अब यहाँ देख लें लेफ्ट हैंड में, तो यहाँ पर लकलन आपके मून से निकलती हुई जा रही है, तो बाहरी दुनिया लोगों के सहयोग या दूसरों के प्रोत्साहन सहयोग के कारण भी आप आगे बढ़ेंगे। आप सुन सबकी लेते हैं, करते अपने मन की ही हैं। और यहाँ पर आपकी मरकरी लाइन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो डेफिनेटली आप बिजनेस में इन्वॉल्व आगे चल के हो पाएंगे। और सपोर्टिव लाइन की अवेलेबिलिटी धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग हो रही है, तो 31 के एज से आपको बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिलेगा। या मैरिज के चांसेस भी मोस्ट प्रोबेबली 31 की ही एज के आसपास में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। और बहुत ज़्यादा स्ट्रगलिंग पीरियड उम्र 21 से 24 के मिड में आपका था। बाकी अब आने वाले समय में ऐसा कोई बहुत मेजर ट्रबल या प्रॉब्लम नहीं है, तो चिंता वाली बात यहाँ नहीं है। चंद्र पर आड़ी रेखा थोड़ा मन विचलित करते रहती है, रेस्टलेसनेस देती है। बाकी राइट हैंड के तो इंडिकेशन तकरीबन ठीक है, तो इसको भी इतना ज़्यादा ट्रिमेंडस ट्रबलिंग नहीं मानेंगे। और ये थी सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आपके हाथ के रिगार्डिंग। आपके जीवन में अब कोई भी ऐसे गंभीर बीमारी या घटना दुर्घटना जैसे कोई भी योग यहाँ निर्मित नहीं है। संतान पक्ष के रिगार्डिंग अगर बात करें तो ये जितनी भी सपोर्टिव लाइन है ये संतान को भी दर्शा रही है और आपका गुरु वैसे बहुत अच्छा है, तो इस कंडीशन में संतान से बहुत ज़्यादा लाभ और संतान के आने के बाद भी भाग्योदय आपके जीवन में बहुत ज़्यादा रहने वाला है। और जैसा कहा गया कि राइट हैंड में सूर्य की स्थिति मजबूत है और लेफ्ट हैंड में सूर्य के ऊपर क्रॉस है, तो इस कंडीशन में ये रहता है कि काम के रिगार्डिंग सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाता और काम के रिगार्डिंग इनसिक्योरिटी भी रहता है और बार बार परिवर्तन करने का मन करता है। कोई दिक्कत नहीं है, सूर्य का रेमेडी आप प्रेफर करिए पहली बात, या शनि का रेमेडी प्रेफर करिए। और इसके अलावा मान सम्मान यश कुल मिलाकर के ठीक रहेगा। आपको हमेशा सेल्फ डाउट होते रहेगा कि सम्मान में कुछ कमी है, क्रेडिट नहीं मिल पा रहा, वैल्यू नहीं मिल पा रहा है, लेकिन आप रेमेडी करेंगे तो वो वो सब भी मिलने लगेगा। और देखा जाए तो उच्च पद अधिकारी निश्चित रूप से आप बनेंगे और किसी प्रकार के व्यापार से आपको लाभ है। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।